हेलो गाइस, मैं आपकी होस्ट हर्षिता शर्मा स्वागत करती हूँ आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर। तो गाइस, आपको पता ही होगा 12 जुलाई को शुरू हुआ था South Africa tour of England. तो उसी के फर्स्ट टी ट्वेंटी इंटरनेशनल की आज हम matchprediction की बात करने वाले हैं। तो ये मैच होने वाला है County Ground Bristol England पर। तो इसलिए जानते हैं इस ग्राउंड के बारे में, जैसे कि इसके फैक्ट, स्टैट्स, पिच बिहेवियर क्या होगा और टॉस फैक्टर क्या होगा। साथ ही साथ हम जानेंगे दोनों की टीम्स के प्लेइंग 11 भी और वो प्लेयर्स भी जिनको आप ले सकते हो अपनी dream11 की टीम में। तो चलिए सबसे पहले बात करते हैं County Ground Bristol के कुछ फैक्ट्स के बारे में। तो ये स्टेडियम ओपन हुआ था 1889 में। इसकी सिटिंग कैपेसिटी है 7000 स्पेक्टेटर्स और ओडीआई में सीट्स बढ़ाकर 15,000। इसको the Royal and Sun Alliance का County Ground के नाम से भी जाना जाता है और इसके एंड्स के नेम है पवेलियन एंड और एशले डाउन रोड एंड। इसकी लोकेशन है Bristol England. इसका टाइम जोन है U T C plus zero one और ये होम ग्राउंड है ग्लस्टरशायर टीम का और इस स्टेडियम में फ्लड लाइट्स भी हैं। तो ये हो गई हैं County Ground Bristol की फैक्ट्स। अब हम चल रहे हैं County Ground Bristol के स्टैट्स की तरफ। तो टी ट्वेंटी इंटरनेशनल, ओडीआई और टी ट्वेंटी डोमेस्टिक तीनों की बात करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं टी ट्वेंटी इंटरनेशनल की। तो टोटल तीन ही मैच खेले गए हैं और तीनों मैच जीते हैं बैटिंग सेकंड करने वाली टीम ने। एवरेज स्कोर फर्स्ट बैट का 159 है और हाईएस्ट स्कोर England की टीम ने बनाए हैं 198 runs 9 wickets. Lowest score बनाए हैं England की टीम ने ही 136 रन्स 9 विकेट्स पे। स्कोरिंग पैटर्न पर चलते हैं। बिलो 150 यहाँ पर दो बार बनाए जा चुके हैं। 150 एंड 116 के बीच कोई स्कोर नहीं बनाया गया है। स्कोर बिटवीन 170 एंड 189 एक बार भी नहीं बना है और अबव 190 एक बार बन चुका है बस। तो ये हो गए टी ट्वेंटी इंटरनेशनल के स्टैट्स। अब चलते हैं ओडीआई की तरफ। तो ओडीआई के टोटल 17 मैचेस खेले गए हैं। बैटिंग फर्स्ट करने पर सात बार मैचेस जीते गए हैं, बैटिंग सेकंड करने पर 10 बार जीते गए हैं। एवरेज स्कोर फर्स्ट बैट का 242 है। हाईएस्ट स्कोर England ने बनाए हैं 369 रन 9 विकेट्स। लोएस्ट स्कोर बनाए हैं जिम्बाब्वे ने 92 रन 10 विकेट्स। अब चलते हैं स्कोरिंग पैटर्न पर। तो बिलो 200 चार बार बना है, स्कोर बिटवीन 200 249 छह बार बना है, स्कोर बिटवीन 250 एंड 299 दो बार और अबव 300 यहाँ पर पांच बार बना है ओडीआई में। तो ये हो गए ओडीआई के। अब चलते हैं टी ट्वेंटी डोमेस्टिक पर। तो टी ट्वेंटी डोमेस्टिक के खेले गए हैं 41 मैचेस। बैटिंग फर्स्ट करने पर 17 बार टीम जीती है और बैटिंग सेकंड करने पर 24 बार। एवरेज स्कोर फर्स्ट बैट का 166 है। हाईएस्ट स्कोर बनाए हैं सुसेक्स टीम ने 242 रन 6 विकेट्स पे और लोएस्ट स्कोर बनाए हैं ग्लस्टरशायर टीम ने 101 रन 5 विकेट्स पे। स्कोरिंग पैटर्न की बात करते हैं। बिलो 150 11 बार बना है, स्कोर बिटवीन 150 एंड 169 11 बार, स्कोर बिटवीन 170 एंड 189 12 बार और अबव 190 यहाँ पर 7 बार बन चुका है। तो ये थे County Ground Bristol के स्टैट्स। अब हम चलते हैं England और South Africa के हेड टू हेड की तरफ। तो आपको बता दें टेस्ट, ओडीआई और टी ट्वेंटी इंटरनेशनल तीनों के ही हेड टू हेड मैं आपको बताने वाली हूँ। तो सबसे पहले बात करते हैं टेस्ट की। तो टेस्ट के खेले गए हैं दोनों टीम्स के बीच 153 मैचेस, England ने जीते हैं जिसमें से 64 और South Africa ने जीते हैं 34। England के विनिंग परसेंटेज होते हैं टेस्ट में 41.83% और South Africa के होते हैं 22.22%। अब बात करते हैं ओडीआई की। तो ओडीआई में हुए हैं टोटल 63 मैचेस, जिसमें से England ने जीते हैं 28 और South Africa ने जीते हैं 30। तो England की विनिंग परसेंटेज है 44.44% और South Africa की है 47.61%। टी ट्वेंटी इंटरनेशनल की बात करते हैं, 22 मैच हुए हैं दोनों टीम्स के बीच, जिसमें से 11 जीते हैं England ने और South Africa ने जीते हैं 10। 50% चांस होते हैं England के जीतने के और South Africa के होते हैं 45.45%। तो ये हो गए हेड टू हेड दोनों टीम्स के। अब हम चलते हैं County Ground की pitchreport की तरफ। तो आपको बता दें यहाँ की जो पिच है वो क्लियरली फास्ट बॉलर्स की बहुत ज़्यादा हेल्प करती है अच्छी बॉल डालने में कि बैट्समैन अच्छे से ना खेल पाए, और जो स्पिनर्स होते हैं वो बहुत कम यहाँ पर विकेट्स ले पाते हैं। और आपको बता दें कि जो बैट्समैन होता है उसकी बैटिंग भी बहुत ज़्यादा अच्छी होती है यहाँ पर, क्योंकि यहाँ की जो विकेट है वो फ्लैट मानी जाती है। तो ये हो गई यहाँ की pitchreport. और साथ साथ आपको बता दें कि जो पेस बॉलर्स होते हैं उनका भी एक बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट रोल होता है इस पिच पर। तो ये हो गई County Ground की pitchreport. अब हम चलते हैं वेदर भी देख लेते हैं थोड़ा सा। तो टेम्परेचर होगा यहाँ पर 24 डिग्री सेल्सियस, प्रेसिपिटेशन 24%, ह्यूमिडिटी 94% और विंड की स्पीड होने वाली है 6 किलोमीटर पर आवर। तो ये हो गई हमारी वेदर रिपोर्ट भी। अब हम चलते हैं प्लेइंग 11 की तरफ। तो आपको बता दें कि South Africa और England दोनों के ही प्लेइंग 11 की हम लोग बात करने वाले हैं। तो बात करते हैं सबसे पहले South Africa के प्लेइंग 11 की। तो यहाँ पर डेविड मिलर कैप्टन है, उसके बाद है Aiden Markram, Reeza Hendricks, Rassie van der Dussen, Wayne Parnell, Dwaine Pretorius, quick Quinton de Kock और Lungi Ngidi, Keshav Maharaj, Anrich Nortje और तबराइज शामसी। तो ये है South Africa के प्लेइंग 11। अब चलते हैं England पर। England में है Harry Brook, Liam Livingstone, Jason Roy, Moeen Ali, Dawid Malan, Sam Curran, Jos Buttler, Jonny Bairstow, Chris Jordan, Richard Gleeson और रिसे टोपले। तो ये हो गए दोनों टीम्स के हमारे प्लेइंग 11। अब हम आगे बढ़ते हैं और जानते हैं dream11 के प्लेयर्स जिनको आप ले सकते हो अपनी फैंटेसी टीम्स में। सबसे पहले बात कर लेते हैं बैट्समैन की। तो South Africa से आप ले सकते हैं रैसी वैन डेर डुसान को। इन्होंने 36 मैचेस में लिए हैं 1499 रन्स और एवरेज है 74.95, स्ट्राइक रेट है 90.63।
दूसरे आप ले सकते हैं कैप्टन को डेविड मिलर, जिन्होंने 143 मैचेस में बनाए हैं 3503 रन्स, एवरेज है 40.73 और स्ट्राइक रेट है 101.04। अब बात करते हैं England के बैट्समैन में, तो यहाँ पर आप ले सकते हैं Jason Roy को 101 मैचेस में 3833 रन्स बनाए हैं, एवरेज है 41.22 और स्ट्राइक रेट है इनका 107.58। दूसरे आप ले सकते हैं England के बैट्समैन Jos Buttler, 151 मैचेस में 4120 रन्स बनाए हैं, एवरेज है 41.2 और स्ट्राइक रेट है 121.28। अब हम जान लेते हैं बॉलर्स को भी। तो South Africa में आप ले सकते हैं लुंगी अंगीनी को, इन्होंने 35 मैचेस में 61 विकेट्स ली हैं, इकोनॉमी है 5.59 और स्ट्राइक रेट है इनका 28.03। दूसरे हैं एनरिच नॉर्टजे, इन्होंने 12 मैचेस में 22 विकेट्स ली हैं, इकोनॉमी है 5.51 और स्ट्राइक रेट है 28.05। अब बात करते हैं England के बॉलर्स की, तो यहाँ पर है रीसी टोपले, 18 मैचेस में 31 विकेट्स ले चुके हैं, इकोनॉमी है 5.02 और स्ट्राइक रेट है 23.19। दूसरे हैं Sam Curran, मैचेस 13 में 14 विकेट्स लिए हैं, इकोनॉमी है 5.76 और स्ट्राइक रेट है 36.5। तो ये हो गए हमारे प्लेइंग 11 और साथ ही साथ वो प्लेयर्स भी जिनको आप ले सकते हो अपनी dream11 की टीम में। तो अब हम देख लेते हैं थोड़े से रिकॉर्ड्स County Ground के। तो यहाँ पर हम बात करने वाले हैं ओडीआई के हाईएस्ट स्कोर की। ओडीआई मैचेस में सबसे ज़्यादा हाईएस्ट स्कोर किस टीम ने कितने बनाए हैं, तो यहाँ पर है नंबर वन पे England, 369 run 9 wickets versus में वेस्ट इंडीज़ के बनाए हैं इन्होंने। उसके बाद फिर से England है 359 रन 4 विकेट्स वर्सेस में पाकिस्तान। उसके बाद है पाकिस्तान 358 रन 9 विकेट्स वर्सेस में England. उसके बाद इंडिया 329 रन 2 विकेट्स वर्सेस में केन्या। उसके बाद है इंडिया 329 रन 7 विकेट्स वर्सेस में England. उसके बाद है England in 320 run 8 wickets versus में इंडिया। उसके बाद इंडिया 304 रन वर्सेस में श्रीलंका। उसके बाद ऑस्ट्रेलिया 272 रन 5 विकेट्स वर्सेस में England. फिर से है England 268 run 4 wicket versus में ऑस्ट्रेलिया। उसके बाद फिर से England 253 run 7 wickets versus में ऑस्ट्रेलिया। तो ये है County Ground के ओडीआई के हाईएस्ट स्कोर। तो इन टीम्स में बनाए हैं यहाँ पर हाईएस्ट स्कोर और ये हमने बात की है टॉप 10 की। तो अब आगे बढ़ते हैं आज की वीडियो में और जानते हैं County Ground का टॉस फैक्टर। तो सबसे पहले बात करते हैं ओडीआई की। ओडीआई में बैटिंग फर्स्ट करने पर जीते गए हैं 12 मैचेस और बॉलिंग फर्स्ट करने पर जीते गए हैं 16 matches. Average first inning score है 239, एवरेज सेकंड इनिंग स्कोर है 214। तो टी ट्वेंटी की बात करते हैं। टी ट्वेंटी का एक मैच जीता गया है बैटिंग फर्स्ट करने पर और बॉलिंग फर्स्ट करने पर जीते गए हैं पाँच। एवरेज फर्स्ट इनिंग स्कोर है 149, एवरेज सेकंड इनिंग स्कोर है 100।
48। तो इस पिच पर जो भी टीम मैच मैच जीतना चाहती है और अगर वो टॉस भी जीत गई है तो वो यहाँ पर बॉलिंग फर्स्ट चूज करने वाली है और बाद में वो अच्छा खासा टारगेट चेस करके अपोजिट टीम के जो चेस किए हैं रन्स उनसे अबव रन्स चेस करने वाली है। तो गाइज ये थी आज की वीडियो जिसमें हमने बात की है England और South Africa के फर्स्ट टी ट्वेंटी के matchprediction के बारे में, और जो कि होने वाला है County Ground Bristol पे। तो गाइज अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करना, कमेंट करना और हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी करना।